नमस्कार, भारत में अब तक ये सबसे बड़ा बचाव अभियान चल रहा है जो आप देख रहे हैं। सत्रह दिन एक पहाड़ के नीचे धसी हुई सुरंग में फंसे हुए इकतालीस मजदूरों को देश ने सुरक्षित निकाल लिया है और ये बेहद मुश्किल काम था। इसके लिए अमेरिका तक से ऑगर मशीनें मंगवाई गई, तरह तरह से पहाड़ का सीना चीरने की कोशिश हुई और इन सत्रह दिनों में मजदूरों को खाना, पानी, ऑक्सीजन सभी कुछ पहुंचाया गया। लेकिन वो सत्रह दिनों तक उस सुरंग के अंदर कैद रहे, उनसे लगातार संपर्क बनाए रखा गया। मशीनों के ब्लेड पहाड़ में फंसने लगे तो उन्हें काट कर निकाला गया और आखिर में रैट माइनिंग यानी कि चूहे के जैसे खुदाई धीरे धीरे जो हाथ से कुदालों से की जाती है उसका सदियों पुराना तरीका आजमाया गया और आखिर में यही कामयाब हुआ। मजदूरों ने आखिरी खुदाई की और वो कामयाब रहे। इस दौरान राज्य के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी लगातार हादसे की जगह पर आते जाते रहे। आज भी वो सुरंग में रहे, उनसे प्रधानमंत्री बात करते रहे। प्रधानमंत्री कार्यालय के अधिकारियों ने इस पर नजर रखी। तो ये बड़ा ऑपरेशन था जो भारी मेहनत से कामयाब रहा है। और इस वक्त जो खबर आ रही है, अब तक 33 मजदूरों को निकाल लिया गया है, जो बहुत बड़ी खबर है क्योंकि कुल इकतालीस मजदूर वहां पर फंसे थे। सात बजकर पांच मिनट पे बताया जा रहा है कि पहला कांटेक्ट हो पाया, यानी कि टनल पूरी तरह से बन पाई और निकालने का काम शुरू हुआ। और अभी लगभग जब साढ़े आठ बजे हैं तो बताया जाता है कि तैंतीस मजदूर बाहर निकल आए हैं। कुल इकतालीस मजदूरों को निकालना है, यानी जिसका अंदेशा था लोगों को कि इसमें वक्त लग सकता है, वैसा नहीं है। और इसके लिए बाहर में तमाम इंतजाम भी बिल्कुल चुस्त किए गए हैं। स्ट्रेचर्स, एम्बुलेंस, डॉक्टर, दवाएं, यहाँ तक कि ऋषिकेश में एम्स में इकतालीस बेड अलग किए गए थे ताकि किसी भी तरह की ज़रूरत अगर हो तो मजदूरों को वहां पर फौरन ले जाया जा सके। तो ये इस वक्त खबर आई है कि अब तक तैंतीस मजदूरों को बाहर निकाला गया। हम आपको तस्वीरें भी दिखा रहे हैं। जनरल वीके सिंह वहां पर पहुंचे हुए हैं। मजदूर जो बाहर निकाले जा रहे हैं उनसे उन्होंने मुलाकात की है। बाहर में मजदूरों के परिजन हैं, इसके अलावा यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी। इस वक्त दिखाई दे रहा है कि पुष्कर सिंह धामी और वीके सिंह दोनों वहां पर मौजूद हैं। ये रेस्क्यू वर्कर्स साथ में हैं और जो लोग वहां से निकाले जा रहे हैं। अब सुरंग से पैंतीस मजदूरों को बाहर निकाल लिया गया है। तो हमारे साथ स्टूडियो में हमारी सहयोगी नीता भी जुड़ी हुई है। नीता, खबर आई है कि पैंतीस मजदूर निकाल लिए गए हैं। बहुत बड़ी बात है ये कि इतनी तेजी से निकाल लिया गया इन लोगों को।
बिल्कुल बिल्कुल नगमा, जो फर्स्ट कांटेक्ट है वो सात बज के पाँच मिनट पे इस्टेब्लिश हुआ था। खुद जो एनडीएमए के मेंबर हैं जनरल अता हसैन, उन्होंने कहा था ईच मेंबर को लाने के लिए, ईच वर्कर को लाने के लिए लगभग पाँच से सात मिनट का समय लगेगा, तो वैसा ही हो रहा है। लगातार जो वर्कर्स हैं उन्हें लाया जा रहा है। जो एक बार जो टीम एनडीआरएफ की टीम्स अंदर गई थी और डिमॉन्स्ट्रेट कर कर आई, वो जो स्ट्रेचर्स हैं उन पे ले लेकर उन्हें बाहर लाया जा रहा है। 35 अभी तक लाए गए हैं, अब कुछ ही मिनटों में ये पूरे के पूरे 41 होंगे।
हम्म
जैसा कि हम स्क्रीन्स पे भी देख पा रहे थे, जब वो बाहर आ रहे थे, जब मुख्यमंत्री उनसे मिल रहे थे और साथ में जनरल वीके सिंह मिल रहे थे, तो वो बिल्कुल तंदुरुस्त लग रहे थे। हाँ, हालांकि पिछले 16-17 दिन से वो ट्रैप थे, लेकिन क्योंकि उन्हें खाना सही मिल रहा था, गर्म खाना मिल रहा था और हर एक चीज़ मिल रही थी, लेकिन सबसे बड़ी बात वो अपने परिवार वालों के संपर्क में थे। जब क्योंकि एक बीएसएनएल लाइन अंदर एस्टैब्लिश कर दी गई थी, तो ये मानसिक स्तर पर एक बहुत बड़ा जो है वो फिलअप करता है या कहें एक पुशअप देता है, एक कॉन्फिडेंस देता है कि तुम अपने फैमिली के साथ संपर्क में हो। तो ऐसे में आ, वो बिल्कुल ठीक है। जैसा कि हम वहाँ पर डॉक्टर से बात कर रहे थे तो वो भी यही कह रहे थे कि ऐसी कोई बात नहीं है कि इन्हें अस्पताल ले जाने की ज़रूरत होगी, लेकिन administration just as for precautionary sake हर एक मजदूर का जो वाइटल्स हैं वो चेक करवाएंगे, उसके लिए उन्हें अस्पताल ले जाया जाएगा।
हम्म
और ईच मजदूर जो है, जो ईच वर्कर है, वो अपने फैमिली मेंबर और एक नोडल ऑफिसर के साथ अकम्पनीड होगा जब उसे जो एम्बुलेंस है नीचे चिलियानी सौड़ के अस्पताल में लेकर जाएगी।
हम्म जैसा आप बता रही हैं कि तमाम जो मजदूर हैं उनके साथ में एक नोडल ऑफिसर भी होगा, उनके परिवार के एक सदस्य को इनके साथ में जाने की इजाज़त दी गई है। अच्छी बात यह है कि तमाम मजदूर जो बाहर आ रहे हैं वो स्वस्थ हैं, क्योंकि जैसी जानकारी लगातार मिलती रही है कि मजदूरों को गर्म खाना, ताज़ा खाना मिलता रहा है, ऑक्सीजन सप्लाई बिल्कुल शुरू से मेंटेन की गई है। और अब पूरे ये खबर आ रही है कि 41 मजदूर बाहर आ गए हैं, तो ये एक बहुत बड़ी बात है, बहुत अच्छी खबर है कि इस वक्त वो तमाम 41 मजदूर जो इस सुरंग के अंदर 17 दिनों से फंसे हुए थे वो आखिर अब आठ बजकर छत्तीस मिनट हुए हैं, तमाम 41 मजदूर बाहर आ गए हैं नीता। और सात बज के पांच मिनट पे ये शुरुआत हुई थी, यानी कि हम कहें कि डेढ़ घंटे जो है, उस डेढ़ घंटे में कुल पैंतालीस, माफ कीजिएगा इकतालीस मजदूर हैं वो बाहर आ चुके हैं।
बिल्कुल
उनको इतना वक्त नहीं लगा निकालने में जितना कि एक अंदेशा था ये कि शायद वक्त लग जाए। अच्छी बात ये भी है कि किसी तरह की कोई इमरजेंसी की ज़रूरत नहीं पड़ी है अभी तक, ये भी साफ साफ समझ में आया है।
बिल्कुल
पुष्कर सिंह धामी वहां पे हैं, जनरल वीके सिंह हैं। नीता, आप ये भी बता रही थी कि अंदर में भी डॉक्टर्स वहां पे टनल में हैं, स्ट्रेचर्स, तमाम ज़रूरी दवाएं, बाहर में एम्बुलेंस, तो ये मेडिकल फैसिलिटीज भी पूरी हैं। और इस वक्त ये खबर है कि 41 मजदूर बाहर आ चुके हैं।
बिल्कुल, ये बहुत बड़ी कामयाबी है। लगभग 40 एजेंसीज जो हैं वो काम के लिए लगी थी, जिसमें आर्मी शामिल थी, एयरफोर्स शामिल थी, बाकी की जो तमाम प्राइवेट कंसर्न्स हैं वो भी शामिल थी, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन शामिल थी। 41 लोगों को बाहर लेकर आया गया है। और जैसा हम देख रहे हैं स्क्रीन पर कि धामी साहब एक मजदूर से बात कर रहे हैं और वो ठीक लग रहे हैं। ऐसे ही बाकी के जो लोग आए तो वो अपने आप चलकर आए। जब हम डॉक्टर से भी वहां पर बात करते थे नगमा, तो वो कहते थे कि मोस्टली हेल एंड हार्टी हैं।
बेहतरीन, किसी को कुछ भी नहीं है, खाना पीना एकदम उनके पास स्टॉक रखा था अब भी।
सेहत तो तुम्हारी भी ठीक लग रही है और बिल्कुल तंदुरुस्त।
ऐसे ऐसे ही वो हैं सर, ऐसे ही हैं बिल्कुल।
ऐसी है? अच्छा, क्या खुशी थी उनके बेचारे में जैसी आपको देखा?
खुशी बहुत ज्यादा खुश हो गए वो एकदम।
बिल्कुल बहुत ज़्यादा खुशी थे, बहुत ज़्यादा।
अच्छा, आप क्या कहेंगे, आप भी अंदर?
हमारे सहयोगी किशोर रावत बात कर रहे थे उन लोगों से जो रैट माइनर्स हैं, जिन जो उन लोगों ने आखिर में काम किया और जिनके वजह से आखिर में जो मेहनत जिसकी ज़रूरत थी, जहां पर मशीनें काम नहीं कर रही थी, इन लोगों ने वो काम किया है और आखिरकार मजदूर बाहर आए हैं। लेकिन हम आपको कुछ देर में दोबारा दिखाएंगे ये इनकी जो बातचीत है इन लोगों के साथ में। इस समय आप वो तस्वीर देख रहे हैं जहां पर से अब मजदूर बाहर आ गए हैं। अब यही खबर आई है कि तमाम मजदूर बाहर आ चुके हैं, एक एक करके मजदूरों को निकाला गया है। खबर यही है कि कुल इकतालीस मजदूर सुरंग से बाहर आ गए हैं।